प्यारे बच्चों, आज आपके सामने जो ये टॉपिक है वो टॉपिक भी एडजेक्टिव से ही है, क्योंकि एडजेक्टिव का टॉपिक बहुत लंबा है, बहुत लेंदी है। एक एक टॉपिक को, छोटे छोटे टॉपिक को, जितने भी टॉपिक हैं उनको हम एक एक करके बताएंगे। चार मिनट वीडियो, दस मिनट का वीडियो, पंद्रह मिनट का वीडियो, जैसा ही बन पाएगा बनेगा, समझाया जाएगा, लेकिन एक भी नियम छोड़ा नहीं जाएगा। पूरी कोशिश यही है कि सारे नियम को आपके सामने हम प्रस्तुत करें। देखिए, डिग्री ऑफ एडजेक्टिव, क्योंकि एडजेक्टिव आप हमेशा याद रखिए, एडजेक्टिव जो होता है वो किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताने का काम करता है। किसी नाउन या प्रोनाउन के पहले प्रयुक्त होता है, नाउन के पहले प्रयुक्त होगा, उसकी विशेषता बताएगा, ठीक है। लेकिन जो नाउन होता है उसको हम किसके रूप में देखते हैं? नाउन को हमेशा हम जेंडर से देखते हैं, नंबर से देखते हैं, नंबर से देखते हैं, जेंडर से देखते हैं, वॉइस से देखते हैं। लेकिन डिग्री को जब हम देखते हैं, सॉरी एडजेक्टिव को जब हम देखते हैं तो हमेशा उसको हम डिग्री से देखते हैं। किससे देखते हैं? डिग्री से, क्योंकि एडजेक्टिव को हमेशा डिग्री से देखा जाता है, एडजेक्टिव को हमेशा डिग्री से देखा जाता है। तो आज हम डिग्री ऑफ एडजेक्टिव पढ़ेंगे। एडजेक्टिव को हमेशा डिग्री से देखा जाता है, डिग्री से, याद रखिए, हमेशा याद रखिए। एडजेक्टिव को कभी भी नंबर से, कभी जेंडर से नहीं देखा जाता, एडजेक्टिव को हमेशा डिग्री से देखा जाता है। इसलिए आज का जो हमारा टॉपिक है वो है डिग्री ऑफ एडजेक्टिव या degree of comparison. Degree of adjective या डिग्री ऑफ कंपैरिजन क्या है ये देखिए, समझिए। किसी व्यक्ति या वस्तु में कोई गुण, किसी व्यक्ति में या वस्तु में कोई गुण कितनी मात्रा में है, मात्रा का मतलब क्वांटिटी नहीं, डिग्री, क्वांटिटी नहीं, डिग्री, कितनी मात्रा में है, कितने डिग्री में है, इसका आकलन लगाने के लिए, आकलन पता लगाने के लिए हम डिग्री ऑफ एडजेक्टिव या डिग्री ऑफ कंपैरिजन का प्रयोग करते हैं। बात समझ में आ गया? इस प्रकार इसको ध्यान देना है कि किसी व्यक्ति या वस्तु में कोई गुण कितनी मात्रा में है, मात्रा मतलब क्वांटिटी नहीं, कितनी डिग्री में है, क्योंकि एडजेक्टिव को हम डिग्री से नापते हैं, डिग्री से देखते हैं उसको हम, कितनी मात्रा में है, तो इसका आकलन करने के लिए, आकलन लगाने के लिए, पता लगाने के लिए हम डिग्री ऑफ एडजेक्टिव का प्रयोग करते हैं या डिग्री ऑफ कंपैरिजन का प्रयोग करते हैं। अब जो एडजेक्टिव होता है इसके तीन डिग्री हो जाते हैं। एडजेक्टिव के जो डिग्री होते हैं वो तीन होते हैं। पहला होता है पॉजिटिव डिग्री, दूसरा होता है कंपैरेटिव डिग्री और तीसरा होता है सुपरलेटिव डिग्री। पहला पॉजिटिव डिग्री, दूसरा कंपैरेटिव डिग्री और तीसरा सुपरलेटिव डिग्री होता है। तो पॉजिटिव डिग्री क्या होता है, कंपैरेटिव क्या होता है, सुपरलेटिव क्या होता है, चलिए जान लेते हैं क्या क्या होता है। देखिए, पॉजिटिव डिग्री जो होता है, यह जो एडजेक्टिव हमारा होता है उसका मूल रूप होता है, उसका ओरिजिनल रूप होता है, मूल रूप में होता है, हमेशा अपने मूल रूप में होता है पॉजिटिव डिग्री। दूसरी बात क्या है, पॉजिटिव डिग्री में गुणों की तुलना नहीं की जाती है। पॉजिटिव डिग्री में गुणों की तुलना नहीं की जाती है, किसी से किसी की तुलना नहीं होगी। लेकिन यदि तुलना होती भी है, पॉजिटिव डिग्री में तुलना नहीं होती, लेकिन यदि होती भी है तो समानता दिखाया जाता है। यह तुलना होती भी है, या तुलना की भी जाती है तो उसकी तुलना किसमें होती है, समानता में तुलना होती है। जैसे मैं इतना चतुर हूं जितना तुम, मैं इतना मोटा हूं जितना कि तुम, मैं इतना बुद्धिमान हूं जितना कि तुम। समानता, कम या ज्यादा नहीं, समानता दिखाने का काम ये पॉजिटिव डिग्री करेगा। इसमें क्या होगा, सब्जेक्ट होगा प्लस वर्ब होगा प्लस एडजेक्टिव होगा। जैसे समझ लीजिए, जैसे समझिए, राम इज क्लेवर, मूल रूप है, क्लेवर एडजेक्टिव है, इज आपका क्या है, इज आपका मेन वर्ब है, ये आपका क्या हो गया, कॉम्प्लीमेंट हो गया, क्लेवर आपका कॉम्प्लीमेंट हो गया, कॉम्प्लीमेंट हो गया। अब ये एडजेक्टिव है, राम इज क्लेवर, मूल रूप में है, क्लेवर है, तुलना नहीं हो रही है, लेकिन यह तुलना इसमें होती भी है तो समानता दिखाने के लिए इसकी तुलना होती है। समानता, जैसे Ram is as clever, as clever as I, Ram is as clever as I, या Sita is as intelligent as he. याद रखिए हमेशा अगर तुलना होगी तो समानता में तुलना होगी। As clever, C L E V E R, तुलना क्या होगी, समान होगी, कम या ज्यादा नहीं होगी। जैसे राम उतना होशियार है जितना कि मैं, I am as fat as he, मैं इतना मोटा हूं जितना कि वह।
तुलना हमेशा, तुलना हमेशा समानता में होगी, पॉजिटिव डिग्री में, कम या ज़्यादा नहीं होता है। इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा। और एज जब लगेगा तो हमेशा पॉजिटिव डिग्री रहता है, एज है तो पॉजिटिव डिग्री, ठीक है, समझ में आ गया। तो पॉजिटिव डिग्री एडजेक्टिव का मूल रूप होता है, इसमें गुणों की तुलना नहीं होती है, और यदि होती भी है तो समान रूप में होती है, समानता दिखाने के लिए होती है, कम या ज़्यादा नहीं। कम या ज़्यादा दिखाने के लिए कंपेरेटिव डिग्री का प्रयोग होता है, ठीक है, समझ में आ गया। दूसरा देखिए, कंपैरेटिव डिग्री क्या होता है, एक ही प्रकार के दो व्यक्तियों या वस्तुओं में तुलना होती है। ध्यान रहिए, दो, दो व्यक्तियों या वस्तुओं में, एक ही प्रकार के दो व्यक्तियों या वस्तुओं में तुलना होती है। कंपैरेटिव डिग्री है, ये then जरूर लेगा, क्या लेगा, then, then जरूर लेगा। ये कंपैरेटिव डिग्री में then जरूर लगता है। एक ही प्रकार के दो व्यक्तियों या वस्तुओं में तुलना होती है और यह बताने के लिए होती है, यह बताया जाता है कि जो गुण है, जो क्वालिटी है, क्वालिटी की जो डिग्री है, जो मात्रा है, एक में दूसरे से अधिक है, एक में दूसरे से अधिक है। यह बताने के लिए होता है। इसमें यह बताया जाता है कि जो गुण की मात्रा है, जो गुण की डिग्री है, वो एक में दूसरे से अधिक है। एक कंपैरेटिव डिग्री की विशेषता है, जान लीजिए। जैसे <coughs> Ram is taller than Sohan, देखिए then लगा हुआ है, taller, tall, taller, tallest, clever, cleverer, cleverest, strong, stronger, strongest, beautiful, more beautiful, most beautiful. ये डिग्री है पॉजिटिव, कंपैरेटिव, सुपरलेटिव। तो इसी तरह जानिए कि यह बताया जाता है इसमें कंपैरेटिव में कि जो गुण की मात्रा है, जो गुण की डिग्री है, एक में दूसरे से अधिक है। तो Ram is taller than Sohan, Ram Sohan से ज्यादा लंबा है। कम या अधिक दिखाने के लिए कंपैरेटिव होता है, लेकिन समानता दिखाने के लिए पॉजिटिव होता है, ठीक है। Ram is taller than Sohan, Karim is richer than Mohan, या Vijay Mallya is richer than Mukesh Ambani, या Mukesh Ambani is richer than Vijay Mallya. तो इस तरह बताया जाता है कि जो गुण की मात्रा है एक में दूसरे से अधिक है, अधिक या कम दिखाने के लिए कंपैरेटिव डिग्री then का प्रयोग देखिए हुआ है। रिचर है then, taller है then, ठीक है, समझ में आ गया? सुपरलेटिव क्या होता है? सुपरलेटिव डिग्री एक ही प्रकार के जब तीन या तीन से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं की तुलना होती है तो सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है? सुपरलेटिव। एक ही प्रकार के जब तीन या तीन से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं की तुलना होती है तो सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग होता है। इसमें यह बताया जाता है कि गुण की जो मात्रा है, गुण की मात्रा जो है एक में सबसे अधिक है, एक में सबसे अधिक है। <clears throat> किसी एक में सबसे अधिक बताने के लिए सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग होता है। तीन या तीन से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं की तुलना होती है एक ही प्रकार की। जब तीन या तीन से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं की तुलना होती है तो उसमें यह बताया जाता है कि एक में गुण की जो मात्रा है, जो गुण की डिग्री है, वो क्या है, सबसे अधिक है। जैसे Karim is the richest man of the village, गाँव का सबसे धनी आदमी है। Karim is the richest man of the village. Superlative degree के पूर्व द आता जरूर है। सुपरलेटिव डिग्री के पूर्व एडजेक्टिव का जो सुपरलेटिव डिग्री है उसके पहले द जरूर आता है। Karim is the richest man of the village, Karim गाँव का सबसे धनी आदमी है। Ram is the tallest boy of the class, class का सबसे लंबा लड़का है। Of the class, in the class concept आपको समझाएँगे हम। Mary is the tallest of all girls, Mary is the tallest of all girls, सभी लड़कियों में सबसे लंबी है, सबसे लंबी। तीन या तीन से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं की जब तुलना होती है तो उसमें सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग होता है, और यह बताने के लिए कि जो गुण की मात्रा है एक में सबसे अधिक है, एक में सबसे अधिक है। तो इस प्रकार यह हमारा पॉजिटिव हुआ, कंपैरेटिव हुआ और सुपरलेटिव हुआ। अब इस पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव से अभी हम आपको अगली वीडियो में बताएँगे कि कंपैरेटिव कैसे बनता है, सुपरलेटिव कैसे बनता है, इसको बता देंगे। उसके बाद इनसे संबंधित जितने रूल्स हैं एक एक का अध्ययन हम करेंगे, एक भी टॉपिक छोड़ा, छोड़ा नहीं जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया? तो इसको ध्यान रखिएगा, तैयार रखिएगा, पढ़ते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में इसको शेयर करिए, और समझ में आए तो आप कमेंट जरूर करिए। ठीक है, समझ में आया? That's all, thank you.